नमस्कार, Prabhasakshi के shankh dhwani कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है।
गंगा दशहरा हिंदुओं के प्रमुख त्योहारों में से एक है। इस दिन मां गंगा की पूजा अर्चना की जाती है और इस तिथि का सनातन धर्म में बड़ा धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व है। आज भी देवी गंगा साक्षात जल के रूप में पृथ्वी पर विद्यमान है। हिंदू पंचांग के अनुसार ज्येष्ठ माह के शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि को गंगा दशहरा का पर्व मनाया जाता है। इस साल गंगा दशहरा 16 जून 2024 को मनाया जाएगा। गंगा दशहरा पर इन बातों का रखें खास ख्याल। गंगा दशहरा पर गंगा जी में अस्थियां डालने से बचें। इस तिथि पर गंगा में पुराने वस्त्र नहीं डालने चाहिए। गंगा जी में इस दिन शैम्पू, साबुन, स्नान आदि की चीजों को डालने से बचना चाहिए। इस दिन हवन व पूजन सामग्री गंगा जी में प्रवाहित नहीं करें। गंगा स्नान के दौरान पवित्रता का विशेष ख्याल रखें। इस दिन पर देवी गंगा का ध्यान करते हुए स्नान करना चाहिए। गंगा दशहरा के दिन अशुद्ध चीजों को गंगा नदी में डालने से बचना चाहिए। गंगा दशहरा का धार्मिक महत्व। गंगा दशहरा का दिन बेहद शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि यही वह दिन है जब मां गंगा इस धरती पर अवतरित हुई थी। वे पवित्र नदी के रूप में आज भी इस धरती पर विद्यमान है। इस शुभ तिथि पर भक्त देवी गंगा की पूजा करते हैं और गंगा नदी में पवित्र डुबकी लगाते हैं। कहा जाता है कि जो लोग गंगा जी में स्नान करते हैं उन्हें सभी प्रकार की नकारात्मकता से मुक्ति मिलती है और उनका शरीर मन शुद्ध हो जाता है।
आज के लिए इतना ही। अगले shankh dhwani के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।